नहीं, हम लोग सब लोग परिवार के लोग चिंतित हैं। हम लोगों को कल अचानक से शाम में खबर पहुंची कि आदरणीय लालू जी को सांस लेने में दिक्कत हो रही है। वो पहले से हार्ट पेशेंट रहे हैं और किडनी जो है उनका मात्र जो है पच्चीस फीसदी काम कर रहा है, डायबिटिक भी है, तो हम लोगों की चिंता थी। तो अभी आनन फानन में हम लोग जो है हम अपनी माता के साथ अपने भाई के साथ जो है Ranchi जा रहे हैं और हमने विशेष अनुमति मांगी है मिलने की, ताकि परिवार के लोग जो हैं उनसे मिल सकें। और हालांकि अभी जो खबर जो पहुंची है कि उनके जो है लंग्स में थोड़ी बहुत पानी जो है वो है और टेस्ट जो है वो कराया जा रहा है। इसमें हाई डेफिनेशन जो सिटी स्कैन होता है, तो जब तक रिपोर्ट नहीं आता था तो कुछ कह नहीं सकते। हाँ, निमोनिया जो है वो पाया गया।
तो आप लोग को नहीं लगता है कि जो सिचुएशन है उसमें परिवार का साथ रहना बहुत ज़रूरी है? क्या इसके लिए भी आप लोग किसी तरीके का कोर्ट में डालेंगे?
देखिए, अभी तो हम लोगों ने कुछ अभी ऐसा सोचा नहीं है। जब तक परिस्थिति रिपोर्ट्स वगैरह नहीं देख लेते, जब तक डॉक्टर कुछ नहीं कहते। हालांकि हम लोग परिवार के लोग तो चाहते हैं कि उनकी देखभाल जो है सब कुछ बढ़िया ढंग से हो, इलाज जो हो अच्छा हो, और हम लोग जो है इस चीज़ों को देख रहे हैं। एक बार रिपोर्ट आ जाए उसके बाद ही एनालाइज करने के बाद ही हम लोग कुछ निर्णय ले सकते हैं।
आप लालू जी की तबीयत खराब है पूछना नहीं चाहिए, लेकिन एक बात है, जिस तरीके से एक नया सर्कुलर जारी किया है Bihar सरकार ने कि आप कुछ विधायक, मंत्री, अधिकारी के खिलाफ लिख नहीं सकते हैं, उसके खिलाफ विरोध प्रकट नहीं कर सकते हैं, तो ये कानून को आप कैसे देखते हैं?
देखिए, पूरी तरीके से तानाशाह रवैया नीतीश कुमार जी ने अपनाने का काम किया है। वो शायद ये भूल गए हैं कि Bihar जो है लोकतंत्र की जननी है, वैशाली में से शुरुआत लोकतंत्र की हुई थी और सभी लोगों का कॉन्स्टिट्यूशनल और अभिव्यक्ति आज़ादी है कि अपनी आवाज़ को वो रख सकते हैं। नीतीश कुमार जी को लगता है अगर किसी के मुंह में ताला लगा दिया जाए या डरा दिया जाए, धमका दिया जाए, तो वो उनकी सरकार की बुराई नहीं करेगा, क्रिटिसिज्म नहीं करेगा। और कोई भी समाजवादी नेता जो है क्रिटिसिज्म से डरता नहीं है। नीतीश कुमार जी की इतनी नाकामियां हैं, उनसे बर्दाश्त नहीं हो रही जब जनता के बीच से आवाज़ें आती हैं नीतीश कुमार भ्रष्टाचारी हैं, ये उनसे सुना नहीं जाता। पचास साठ घोटाले हो चुके हैं इनके शासनकाल में। लगातार लॉ एंड ऑर्डर जो है वो चमरा सा गया है। बालिका गृह में देखा आपने, आईएएस एक अधिकारी ने चिट्ठी लिखा कि जदयू के लोग जो हैं वो शराब बिकवाने का काम करते हैं। तो लोग बोलेंगे क्यों नहीं बोलेंगे? ये हमारा राइट है। और जहाँ भी धरना होता है, धरना स्थल जो सरकार ने चिन्हित किया है, धरना आप नहीं देने देते लोगों को, वहाँ लाठी से भगाते हो। सोशल मीडिया के लिए आप अलग से कानून लाते हैं। ये तो दुर्भाग्य है।
दुर्भाग्य है कि भाई ये जो लोकतंत्र की जननी जो है वैशाली Bihar, उसका आप पूरी तरीके से नीतीश कुमार जी मौकाल उड़ा रहे हैं। इस कानून को तो अविलंब जो है वापस लेना चाहिए। और मैं तो स्पष्ट रूप से कहता हूँ, अगर नीतीश कुमार जी को चुनौती देता हूँ, अगर उनमें दम है तो मुझे गिरफ्तार करें। हमने ट्वीट के माध्यम से भी कहा और अभी भी मैं कहता हूँ उस प्लेटफॉर्म पे कि नीतीश कुमार जी भीष्म पितामह हैं भ्रष्टाचार के। नीतीश कुमार जी के शासनकाल में साठ बड़े घोटाले हुए हैं। नीतीश कुमार जी अपराधियों को संरक्षण देने का काम करते हैं, शराब बिकवाने का काम कर रहे हैं। अगर है हिम्मत तो गिरफ्तार करें।
ये कहीं ना कहीं आपको नहीं लगता है कि इससे लोग डरेंगे? कोई भी जो मान लीजिए अपने अधिकारी जो करप्शन करते थे या जो विधायक मंत्री किसी भी पार्टी को, अब ऐसे में तो लोग डरेंगे आम पब्लिक।
कोई देखिए, कोई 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 ये आप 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 अब आप देखिए ना, मंत्रियों के खिलाफ मत बोलो, सरकारी कामों के बारे में मत बोलो, मुख्यमंत्री के बारे में मत बोलो, अधिकारियों के बारे में मत बोलो, तो क्या करेंगे? हर एक स्कीम में सरकारी योजनाओं में घोटाला हो रहा है, क्या हम बोलना बंद कर दें? कोई भ्रष्टाचार कर रहा है उसके खिलाफ आवाज़ उठाना बंद कर दें? सरकार अपराधियों को संरक्षण दे रही है तो उसके खिलाफ हम बोलना बंद कर दें? ये कदापि नहीं हो सकता। कोई भी कानून लाए, जेल डालना है डालें, लेकिन डरता कौन है इनसे? जो सच है वो बोलेंगे।